नमस्कार नहीं, welcome you to study I Q. मैं हूं prashant dhawan. Now जब भी ऐसे केसेस सामने आते हैं गुस्सा भी आता है और काफ़ी हद तक फिर ये भी सोचता हूं कि कोई आदमी ऐसा कैसे कर सकता है। यहाँ पे बिल्कुल आप ठीक पढ़ रहे हैं, एक आदमी भारत में गुजरात में हनी ट्रैप हो गया ऑनलाइन, उसको लगा, मतलब लिटरली यहाँ पे आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं, हनी ट्रैप्ड, एक पाकिस्तानी एजेंट ने एक्टिंग करी कि वो एक भारतीय महिला है, आई बी एम की एम्प्लॉई है, उसका नाम है सोनल गर्ग। एक आदमी को आशिकी हो गई इंटरनेट पर ऑनलाइन, उसको लगा कि बस अब मेरी गर्लफ्रेंड बन गई है, और अब उसके लिए वो डी आर डी ओ पर स्पाइंग शुरू कर चुका था और एक बार को ब्रह्मोस जैसे इंपॉर्टेंट मिसाइल की जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है ये भी शेयर करने को तैयार हो गया था। यहाँ पे आप देख पाएंगे, man honey trapped by I S I handler to share info on missiles drones held in Gujarat. Now ये पूरा केस क्या है इन डिटेल हम जानेंगे, मगर इस news को डिस्कस करना मैं कहूँगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज भी हमारा देश अगेन बहुत बड़ा है, विभिन्न लैंग्वेजेस हैं, विभिन्न रीजन्स हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हर जगह लोगों को एक बात समझ में आ जाए कि अगर उनकी नौकरी कहीं ना कहीं डिफेंस क्षेत्र से रिलेटेड है या फिर in simple words even government job भी है ना, तो ऑनलाइन उनको बहुत ही ज़्यादा अलर्ट रहना होगा। अगर फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर कोई गुमनाम नंबर या कोई गुमनाम अकाउंट जिससे कोई रिलेशन नहीं है आपका, आपको पता ही नहीं है कहाँ से ये महिला कहाँ से आई है, कौन है, अचानक से इंटरेस्ट शो करना स्टार्ट कर दे, इमीडिएटली कान खड़े हो जाने चाहिए, अलर्ट हो जाना चाहिए आदमी को, क्योंकि पॉसिबिलिटी है कि इन रियलिटी वहां पे कोई महिला ना हो। ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये दोनों हो सकते हैं, हमें पता नहीं है कि पीछे कौन है। क्योंकि पाकिस्तान के लिए मैं कहूँगा अपेरेंटली ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीका है भारत में जासूसी करने का, क्योंकि लगातार इन्होंने ये ट्राई किया है और इनको लगातार सफलता मिली है। I am sure आपको पता होगा डी आर डी ओ के एक साइंटिस्ट पर आज के समय केस चल रहा है कि ये हनी ट्रैप हो गए थे, पाकिस्तान में बैठा हुआ कोई आदमी महिला, हमें पता नहीं है, again we have no idea who that person is. वो ऑनलाइन इनसे काफ़ी बातें करता था, इनको लगा कि बस आशिकी हो गई है, और उसके बाद एक बार को बहुत सारे डिफेंस के जो सीक्रेट्स हैं ये भी लीक कर दिए गए थे। तो आप सोच कर देखिए पाकिस्तानी I S I के लिए कितना आसान है ये, कोई एजेंट इंडिया में नहीं भेजना, कोई जोखिम नहीं उठाना आपको, डी आर डी ओ की लैब में घुसने की आपको कोशिश नहीं करनी। आपको क्या चाहिए, बस एक शरारती सा कोई I S I agent हो, उसको फ़ोन दे दो, डेटा डाल दो फाइव जी का, उसने नकली सा अकाउंट बना दिया सोनल गर्ग या फिर किसी भी फीमेल नाम का, और कोई लोनली सा डी आर डी ओ का कोई एम्प्लॉय देख लिया, या फिर इंडियन डिफेंस इंडस्ट्री से रिलेटेड कोई कंपनी है उसका कोई एम्प्लॉय अगर ढूंढ लिया, बस आपका काम शुरू। आपको बैठे बैठाए भारत में एक जासूस मिल गया और आपको पेमेंट भी नहीं करनी, क्योंकि पेमेंट के रूप में आप ऑनलाइन प्यार दे रहे हो। और अभी गुजरात में जिस आदमी का अरेस्ट हुआ है उसका केस भी काफ़ी हद तक ऐसा ही है। यहाँ पे आप देख पाओगे the I S I handler lured accused Praveen Mishra, नाम है इस आदमी का Praveen Mishra, through a fake Facebook profile of Sonal Garg. अब आप इमेजिन कर सकते हैं क्या होगा, ये ऑनलाइन बैठा होगा फेसबुक पर, अचानक से फ्रेंड रिक्वेस्ट आई किसी सोनल गर्ग से, ठीक है। अब ये क्लेम करती है कि ये काम कर रही है इंडिया में in a major I T firm I B M. Immediately एक आदमी को शक हो जाता है, ठीक है, कोई अचानक से फीमेल जिसको मैं जानता ही नहीं हूँ, कोई रिलेशन नहीं है, कोई मेरी फ्रेंड की फ्रेंड नहीं है, कोई एक दूर दूर से मेरी फैमिली से कोई नाता नहीं है, अचानक से मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज रही है और सडनली she is interested. और फिर इवेंचुअली उसके इंटरेस्ट कहाँ तक पहुँचते हैं, उसको इंडिया की ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग में इंटरेस्ट है, उसे भारत के मिसाइल्स में इंटरेस्ट है, उसे brahmos missile में इन पर्टिकुलर बड़ा इंटरेस्ट है। ऑब्वियसली कान खड़े हो जाते हैं, आपको पता लग जाता है कि अच्छा यहाँ पे मेन इंटरेस्ट मैं नहीं हूँ, मेन इंटरेस्ट इंडिया के डिफेंस सीक्रेट्स हैं। और इंडिया के लिए यहाँ पे अच्छी बात यह है कि थैंकफुली ये आदमी डी आर डी ओ के लिए काम नहीं करता था। मगर आज के समय देखिए भारत की जो डिफेंस इंडस्ट्री है इसका बड़ा विस्तार हो रहा है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊं तो अगर brahmos missile को अगर हम देखें ना, अभी के लिए जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग भारत में होती है ये एक इंटीग्रेटेड कॉम्प्लेक्स है, हैदराबाद वहाँ पे होती है, उसके अलावा राजस्थान में भी है, केरला में भी कुछ इनके सेंटर्स हैं, वहाँ पर काफ़ी हद तक असेंबली मैन्युफैक्चरिंग होती है। और बहुत ही जल्द आप देखोगे दो हज़ार छब्बीस तक brahmos missile हम मैन्युफैक्चर कर रहे होंगे लखनऊ में। ये बात रिसेंटली भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने कही है कि BrahMos production set for Lucknow by दो हज़ार छब्बीस। और ऐसा नहीं है कि ब्रह्मोस को जब हम बिल्ड कर रहे होते हैं तो सारे कंपोनेंट सब कुछ जो इस मिसाइल में चाहिए होता है सब एक ही सेंटर से बनता है। आपको काफ़ी बार प्राइवेट कंपनी से कुछ केमिकल्स चाहिए, कुछ सर्टन टाइप का एलॉय चाहिए, कुछ सर्टन टाइप की आपको चिप्स चाहिए। ये सारी चीज़ें काफ़ी बार ना आप प्राइवेट कंपनी से प्रोक्योर करते हो और फिर उनको असेंबल करके उनको जोड़ के इवेंचुअली एक टेक्नोलॉजी के साथ मिसाइल बिल्ड किया जाता है एक फैसिलिटी में। तो अब प्रॉब्लम देखिए ये है कि ये जो आदमी था ये एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था जो इससे पहले हैदराबाद में थी, ये हैदराबाद में रहता था ये आदमी। तो पॉसिबिलिटी है कि वहां पर जो इंटीग्रेटेड कॉम्प्लेक्स है हैदराबाद brahmos missile का, वहां पे कुछ स्पाइंग की गई हो, अभी डिटेल सामने आई नहीं है। और आप सोच कर देखिए इन the future जब हम बहुत सारी ब्रह्मोस मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज इंडिया में बना देंगे, पाकिस्तान की I S I के लिए टारगेट्स ही टारगेट्स हैं। उनको बस एक लोनली सा आदमी देखना है जिसको पता नहीं है हनी ट्रैप के बारे में किस तरीके से पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज काम करती है और इंडिया के डिफेंस सीक्रेट्स एक बार को लीक हो सकते हैं। So this is a huge concern for India.
Praveen Mishra करके एक व्यक्ति मिले, उनका मोबाइल फोन चेक किया था। उस मोबाइल फोन पे जो इंफॉर्मेशन हमें मिली उस आधार पर हमने एक offence I P C एक सौ तेईस, I T act का और कॉन्स्पिरेसी का ऑफेंस रजिस्टर किया। इसमें मुख्य जो माहिती ये है, पाकिस्तान का I S I handler खुद का नाम सोनल गर्ग करके बताती और वो आई बी एम चंडीगढ़ में काम करती ऐसे बोल के हनी ट्रैप करने की कोशिश की और हनी ट्रैप में प्रवीण मिश्रा ट्रैप हुए।
ना सबसे ज़्यादा कंसर्न की बात यह है कि सी I D के जो राजकुमार पांडियान साहब हैं, उन्होंने ये भी कह दिया कि she she मतलब कि जिस जिस औरत से या जो भी था जिससे बात कर रहे थे प्रवीण मिश्रा, जिनको लगता था कि ये अब इनकी एक ऑनलाइन लव इंटरेस्ट है, she got Praveen Sharma to extract India's defence related information. तो जो इन्फॉर्मेशन थी वो एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। आगे उन्होंने ये भी कह दिया कि Praveen Mishra has been investigated and further investigation is going on. The I S I handler even tried to install malware in Praveen Mishra's office server. जो इनका ऑफिस सर्वर है जहां पे कहीं ना कहीं इंफॉर्मेशन स्टोर्ड होगी कि किस तरीके से डिफेंस इक्विपमेंट हम बनाते हैं, कौन सा मटेरियल लगता है, ये सारी इंफॉर्मेशन निकालने के लिए एक मैलवेयर भी इंस्टॉल करवाने की कोशिश की गई थी। इस हद तक मामला आगे बढ़ गया था। It is really sad कि ऐसा इंसिडेंट सामने आया है। ऑब्वियसली प्रवीण मिश्रा की भी काफ़ी इन्वेस्टिगेशन की जाएगी, केस वगैरह होगा, बट uh, अभी के लिए मैं ये कह सकता हूँ होपफुली इंडिया के ज़्यादा कुछ बड़े इंपॉर्टेंट जो सीक्रेट्स हैं ये लीक नहीं हो गए होंगे। बट अगेन जिस टाइप की हेडलाइन सामने आ रही है कि info on missiles, drones, God knows के कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान की I S I के पास अभी तक जा चुकी है। एंड फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल ही पूछूंगा जिसका आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि भारत एम्यूनेशन इंपोर्ट करना बंद कर देगा किस साल से? इसके बारे में भारतीय सेना ने एक स्टेटमेंट दी है कि इस साल के बाद से भारत को एम्यूनेशन इंपोर्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मेक इन इंडिया डिफेंस इतना ताकतवर हो चुका है कि हम इंडिया में ही प्रोड्यूस कर लेंगे सारा एम्यूनेशन। तो यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार तीस, दो हज़ार पैंतीस या फिर दो हज़ार चालीस। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अगर आप लाइफ में एक बार प्रॉपरली upsc एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है दो से तीन साल का, तो आप बिल्कुल परचेज कर सकते हैं studyiq का फ्लैगशिप upsc कोर्स। आपको सिंपली क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, इस लिंक पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। अगर आप मोबाइल फोन पे हैं तो studyiq की जो ऐप है गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं और फिर यहाँ पे आप बाय कर सकते हैं studyiq का upsc कोर्स, जिसपे यहाँ पे लिखा होगा P two I. P two I मतलब के प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, तीनों सेक्शन में studyiq आपके साथ रहेगा। प्रीलिम्स में आपकी कंप्लीट हेल्प की जाएगी एग्जाम क्लियर करने के लिए। आपने प्रीलिम्स क्लियर कर दिया तो studyiq आपको इनवाइट करेगा कि आइए दिल्ली, रहिए दिल्ली में, studyiq आपका खर्चा उठाएगा, मेंस की तैयारी करिए यहाँ पर बैठकर, इंटरव्यू में भी studyiq हेल्प करेगा। रिसेंटली आपने देखा होगा हमने बहुत सारी टेस्टिमोनियल वीडियोस भी करी है अपलोड। तो ये सब कुछ आपको मिलता है studyiq के इस कोर्स में। और इस कोर्स की जो वैलिडिटी है ये तीस महीने की आपको दिख रही होगी और जो प्राइस यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए P D ten and the prices will start falling. आपको और कोड भी यहाँ पर दिख रहे होंगे, ये कोड आप अप्लाई करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। To get the maximum discount possible use the code P D ten और प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिर जाएंगे। सो इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always may the gods watch over you.